हलो दोस्तों तो आज मैं आप सब के बीच लगाए हूं 32 32 का हाउस प्लान जो की 1024 स्क्राइर फिट का है और 32 के कोडिंग मैंने यह प्लान बनाया हुआ है काप पाकेंग एक चैर केश अदर बात रूम कीचन जायओ बैसे एक मास्टर बियुम है जो कि उसके अंदर टोलेट बातुमाटेच है और साथ में एक OTA है तो दोस्तों यह रहां 32 भाई 32 का प्लान आप सबके सामने हैं मैं बता दू इसमें मैंने कार पार्किंग रखा हुआ है स्टाडिक हम कार पार्किंग से करते हैं कार पार्किंग का साइज जो है 11 फिट 2 इंच यह वोता है इंटू 10 विट ठीक है दोस्तों उसके बाद हम में गेट सेंटेंस करते हैं घर के अंदर स्टेयर के सिसका जो मैंने रखा हुआ है बाहर की ओर रखा हुआ है कि में गेट का साइज जो है 7 feet 7 inch है यहां पर मेंसन किया हुआ है मैंने ठीका दोस्तों और स्टेर केस का साइज है 3 feet 9 inch यहां पर है आप देख सकते हैं मेंगेट से हम इंटेरिस करते हैं अंदर की ओर तो यह पहले हमें हॉल मिल जाता है जो कि हॉल का साइज है मैंने 24 feet इन्टू आट फिट पांच इंच ओके दोस्तों यह हॉल की साइज है और हॉल के अंदर मैंने किचन दिया हुआ है जो की ओपन किचन है किचन का साइज जो है साथ फिट इन्टू आट फिट पांच इंच उसके बाद हम आते हैं इस रूम में इस रूम का साइज जो है 11 फिट दो इंच इंटू 10 फिट ओके उसी बाद हम सामने जाते हैं यह रूम से निकलते हैं तो यह रूम का साइज है 11 फिट पांच इंच इंटू 11 फिट दो इंच 11 फिट दो इंच और यह टोलेट बात रूम मैंने हॉल की तरफ से दिया हुआ इसका ताकि यह रूम और यह रूम जो भी है या गेस्टो उसके लिए यह मैंने टोलेट बात रूम दे रखा है तो टोलेट बात रूम का जो साइज है वो तीन फिट छेंच है 24 की लंबाई 8 फिट चार इंच है 8 फिट चार इंच ठीक है दोस्तों लंबाई इसकी 8 फिट चार इंच है इसके बाद हम आगे की तरफ बढ़ते हैं तो यह रूम हमारे पास मिल जाता है जिसके साइज जो है 11 फिट 5 इंच लंबा है और चौणा इसकी 11 फिट 2 इंच ओके दोस्तों इस रूम के अंदर मैंने लैटिंग और बात रूम आटेश रखा हुआ है लैटिंग और बात रूम का जो साइज है सेम हो जाता यहां पर तीन फिट 6 इंच चौणाई हो जाती है इसके लंबाई 8 फ पिछे मैंने ओटेश दिखा और एक इसलिए जरूरी है क्योंकि यह प्लाइन दोस्तों तेन फेसिश का ब्लॉक है ठीक है दोस्तों तेन फिट इसका बलॉक है यह फेसिश का बता दूं ऐस्ट वेस्ट नॉर्थ सब ठीक है दोस्तों सिप इसका इस्ट फेस जो है ओपन है ठीक है दोस्तों तो इसलिए मैंने OTS यहां पर बहुत ज़रू है ताकि यह रूम यह रूम टोलेट और बात रूम इस सब के लिए विंटिलेशन और विंडो की ज़रूबत है इसलिए OTS डाला हुआ है OTS का साइज यहां पर दो फिट 6 इंच है 24 के और साथ फिट साथ एंच लंबाई है दोस्तों बत्यस बाइब त्यस के प्लान में अ कि अपनी तरफ से जो भी बेतर किया हुआ है अधुस्तों और इस रूम का विंडों यहां पर है और यह किछन का विंडों मैंने यहां पर दे रखा है कि यह कापा कि मुआ लिए रहे हुआ कि दो मैप डिटेल आप सबको बता दू वाल थीक्निस मैंने इसमें पांच इंच रखा हुआ है डोर वन है जो कि तीन फिट है डोर टू तो फिर छेंच है और विंडू का साइज मैंने पांच फिट रखा हुआ है दोस्तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और कमेंड करें नोडिफिकेशन ओन करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप सबसे पहले आपको मिलें